कभी कभी समझ नहीं आता कि बच्चों को tiffin में क्या दिया जाए तो आज बनाते हैं बहुत ही इजी और क्विक से बनने वाला पोहा, जिसके लिए मैंने सबसे पहले ले ली है कढ़ाई, उसमें डाला है तेल, थोड़े से सरसों के दाने। सरसों के दाने चटकने लगे हैं तो अब मैंने इसमें डाल दिया है एक कच्चा आलू जो मैंने बहुत छोटे छोटे पीसेस में काट के इसमें डाल दिया है। साथ ही डाल दिया है करी पत्ता, उसको हाथ से तोड़ के और इनको थोड़ा सा भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ प्याज और इसको भी एक बार अच्छे से चला लेंगे और इसको पकने देंगे थोड़ा सा जब तक प्याज हल्के से ब्राउन नहीं हो जाते हैं। अब इसमें डाल देंगे दो से तीन कटे हुए टमाटर और इसको चला लेंगे अच्छे से और टमाटर को भुनने देंगे। अब डालेंगे इसके अंदर कुछ सूखे मसाले, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, सूखा धनिया और गरम मसाला और सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें डाल देंगे चार चम्मच भुना हुआ पीनट पाउडर। मेरी बेटी पीनट्स ऐसे नहीं खाती है तो मैंने पीनट्स को भून के उसका पाउडर बना के उसको डाल दिया। आपके बच्चे अगर खाते हैं तो आप पीनट्स ऐसे भी डाल सकते हो। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मसालों को भून लेंगे। पोहा मैंने पहले ही वॉश करके रखा हुआ था तो बस वो इसके अंदर डाल देंगे और सबको अच्छे से मिक्स करके ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा नींबू और हरा धनिया और हमारा इजी और यमी सा पोहा रेडी है। ऊपर से मैंने थोड़ी सी भुजिया डाली है। अब करते हैं अपना lunch box रेडी। तो सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें पोहा जो हमने रेडी किया है और साथ में रखेंगे हम एक केचप और थोड़े से रख देंगे नट्स बच्चों के लिए, जिसमें मैंने रखा है वॉलनट, बादाम और काजू थोड़े से। साथ ही रख रही हूँ मैं दो ओरियो कुकीज़ जो कि होती हैं बच्चों की फेवरेट। साथ फ्रूट में दे रही हूँ मैं एक एप्पल कट करके और रख दूँगी दो किस्मी टॉफ़ी। तो हमारा यमी सा lunch box रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना।